अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Maria Khan from Ammanat.com. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और आज मैं फिर से आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ एक बहुत ज़बरदस्त प्रोजेक्ट, एक, एक मेगा प्रोजेक्ट है जो कि Lahore में बनने जा रहा है, इसकी डिटेल शेयर करने के लिए। सो मेक श्योर कि आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। Before we start this video, आप लोगों को मैं एक थोड़ा सा रिमाइंडर देना चाहूँगी। कुछ अर्से पहले मैंने Lahore सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के बारे में आप लोगों को बहुत डिटेल में एक वीडियो बनाकर आप लोगों से उसकी डिटेल शेयर की थी कि what is central business district. तो कोई भी जो तरक्की याफ्ता मुल्क होता है, वहाँ के तमाम जो उसके बड़े शहर होते हैं, वहाँ पर सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट मौजूद होता है, ठीक है। और सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जैसे कि नाम से ही it is quite obvious what it is, but still I will share some more details to help you understand this better. Lahore में भी इसी किस्म का एक सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट बनने जा रहा है। It is a completely you can say authorised project. Government की तरफ से ही इसका इनिशिएटिव लिया गया था बैक इन 2020 एंड 2021 में लास्ट ईयर इसका जो है इनॉग्रेशन रखा गया। यहाँ पर जो है फाइव प्राइम प्लॉट्स मौजूद थे, जिसमें से uh, जो सबसे बड़ा इनका प्लॉट था that is approximately of 14 canals, उसकी जो है बिडिंग nova group ने जीत ली। और इसकी जो अप्रॉक्सीमेटली उस टाइम पे जो टोटल प्राइस थी जिसके ऊपर nova group ने इसकी बिडिंग को जीता था, that was almost 7.623 billion rupees, और जो कि बनता है अगर हम पर कनाल के हिसाब से देखें that is 424 million पर कनाल। तो इसकी बिडिंग जीती थी nova group ने। और फाइनली जो है nova group का जो प्रोजेक्ट है nova one के नाम से, उसका भी जो है रिसेंटली लास्ट मंथ इसका इनॉग्रेशन किया गया। और उसी प्रोजेक्ट की डिटेल आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि what is Nova one going to be. It is going to be an architectural marvel. Pakistan की सेकंड टॉलेस्ट बिल्डिंग ये बनने जा रही है और सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में इसकी लोकेशन है। एंड नॉट जस्ट दैट, ये कम्प्लीटली लीगल ऑथोराइज प्रोजेक्ट भी है। तो अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी nova one की स्टेप बाय स्टेप जितनी भी डिटेल्स हैं, उसके डिज़ाइनर्स कौन हैं, उसको आर्किटेक्चर्स कौन हैं, उसके डेवलपर्स कौन हैं, ऑल ऑफ दीज डिटेल्स, इसकी prices also, all of these details you will be able to see in this video, so stay tuned. तो सबसे पहले अगर इसकी डेवलपर्स की बात की जाए तो nova group इसके डेवलपर्स हैं। इसकी कंस्ट्रक्शन जो उसकी की जा रही है वो है मैक्सन इसको कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, इसकी डेवलपमेंट कर रहे हैं। और उसके अलावा जो इसकी विजुअलाइजेशन है that is done by PixArt. और इसके आर्किटेक्चर के बारे में भी आप लोगों से मैं आगे फर्दर डिटेल शेयर करूंगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि nova group के इस प्रोजेक्ट के अलावा भी प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कि Nova Islamabad, Nova Peshawar, and both of these projects are completely legal authorised project. दोनों प्रोजेक्ट्स के पास एनओसी है फ्रॉम द लीगल ऑर्गेनाइजेशंस, जिसके तरफ से एनओसी होना चाहिए, जो पेशावर में है उसके पास भी, और अभी रिसेंटली नोवा इस्लामाबाद को भी एनओसी मिल चुका है। Before I move on to the further details, मैं आप लोगों को इसकी nova one की जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी। ये ऑलमोस्ट पंद्रह मिनट के फासले पे है फोर्ट्रेस स्टेडियम से, फिफ्टीन मिनट्स का ही इसका डिस्टेंस है मॉडल टाउन से, ऑलमोस्ट फाइव मिनट्स का इसका डिस्टेंस है लिबर्टी मार्केट से, फाइव मिनट्स का इसका डिस्टेंस है स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स से, फाइव मिनट्स इससे ये एम एम आलम रोड से भी तकरीबन फासले पे है। वॉल्टन ट्रेन स्टेशन जो है वो भी इससे कम ही फासले पे है, दो से चार मिनट का फासला है। उसके अलावा जो सदर टाउन है वो अप्रॉक्सीमेटली दस से पंद्रह मिनट के फासले पे मौजूद है और international airport is hardly fifteen to twenty minutes away. इसकी लोकेशन मेन बुलेवार्ड जो है गुलबर्ग का वहाँ पर लोकेटेड है और यहाँ पर जितने भी ऑफिसेज हैं, commercial बिल्डिंग्स हैं, थ्री टू फोर वहाँ पर ओपन स्पेसेस हैं। हाई राइज की इसकी कंस्ट्रक्शन है ऑलमोस्ट फोर्टी टू सिक्सटी floors की और टोटल साइज़ मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि अठारह कनाल इसका टोटल साइज़ है, जिसमें से जो कवरेज एरिया है that is fifty five percent. अब थोड़ा सा इसके कॉन्सेप्ट और डिज़ाइन एस्पेक्ट की तरफ आते हैं। ये it is going to be basically single tower design और इसकी जो कवरेज है that is sixty five percent for the first thirteen floors और उसके बाद जो सिक्सटी फाइव परसेंट बाकी के है वो उसके रिमेनिंग फ्लोर्स के लिए जो है वो रखी गई है। मोर ओवर इसकी जो मैक्सिमम हाइट ऑफ टावर है that is going to be four hundred and ninety two feet. And जो अगर मैं हाइट ऑफ फ्लोर्स की बात करूँ तो एटीन फीट की इसकी हाइट है, पहले आठ फ्लोर्स की, उसके बाद बारह फीट की हाइट है उसके जितने भी बाकी फ्लोर्स हैं उसकी। यहाँ पर छः commercial फ्लोर्स होंगे, दो फ्लोर्स होंगे जो इवेंट स्पेसेस और होटल लॉबी के लिए रिजर्व किए जाएंगे, पांच होंगे जो उसके कॉर्पोरेट फ्लोर्स के लिए रिजर्व किए जाएंगे, सोलह रेजिडेंशियल फ्लोर्स होंगे यहाँ पर जहाँ पर अपार्टमेंट्स और उसके अलावा पेंट हाउसेस होंगे, छः इसके जो है होटल फ्लोर्स हैं और दो इसके पेंट हाउस फ्लोर्स हैं जो कि सिक्सटीन रेजिडेंशियल फ्लोर्स के अलावा हैं। And more than that four floor basement parking यहाँ पर होगी जहाँ पर फ्लोर काउंट नहीं हो रहा, जस्ट बेसमेंट है ओनली फॉर कार पार्किंग। कुछ इसकी जो अम्यूनिटीज़ हैं, फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ का जो एम्बियंस है, वहाँ पर किस किस्म का माहौल होगा, किस किस्म की वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, उसकी डिटेल्स अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करती चलती। तो जैसे मैं पहले बता चुकी हूँ फोर्टी टू सिक्सटी फ्लोर्स जो हैं they are going to be based on residential. Location के बारे में भी मैं आपको उसकी बता चुकी हूँ कि सी बी डी Lahore में इसकी लोकेशन है। अब कुछ और डिटेल्स, रिन्यूएबल एनर्जी जनरेशन होगी यहाँ पर via solar panels, waste management and recycling की फैसिलिटी यहाँ पर होगी, dedicated green and blue spaces यहाँ पर मौजूद होंगी, six commercial floors, eleven corporate floors, twelve residential floors, seven hotel floors, two penthouses floors and four floor basement parking यहाँ पर मौजूद होगी। मोर ओवर पार्किंग फ्लोर्स जो हैं लोअर ग्राउंड फ्लोर से कनेक्टेड होंगे और अपर ग्राउंड फ्लोर से भी कनेक्टेड होंगे। प्रीमियम अपार्टमेंट्स होंगे यहाँ पर जो कि होटल की तरफ से मैनेज किए जाएंगे। अब कौन सी होटल चेन यहाँ पर आ रही है वो साथ साथ डिटेल्स जैसे जैसे आती जाएंगी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊँगी। उसके अलावा यहाँ पर नोवा क्लब आ रहा है with exclusive membership, first choice five star hotel आने वाला है यहाँ पर, boutique hotel also it's coming up as a backup, duplex luxury penthouses हैं यहाँ पर, ग्लोबल फूड कोर्ट है, आई मैक्स थिएटर्स हैं, aquarium, baby sitting and child day care services, male female separate prayer areas हैं यहाँ पर नमाज वगैरह के लिए, मल्टी लिंगुअल स्टाफ यहाँ पर रखा जाएगा, चिल्ड्रन प्ले एरिया यहाँ पर मौजूद होगा, थर्मल कंट्रोल की यहाँ पर फैसिलिटी मौजूद होगी via central air conditioning with heating, twenty four seven flow of power यहाँ पर मौजूद होगा।
उसके अलावा exclusive entrance for residential block, mall linked elevators होंगे यहाँ पर। Dedicated minimum wait time elevators for residential section also will be available. Door step delivery service मौजूद होगा। प्रीमियम स्काई व्यू अवेलेबल है यहाँ पर। तकरीबन जितने भी यहाँ पे अपार्टमेंट्स हैं उनको बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का स्काई व्यू देखने को मिलेगा। इंटरनेशनल ग्रेड डिज़ाइन है and the height of residential section it is really high, so उसकी वजह से व्यूज़ उसके जितने भी अपार्टमेंट्स हैं, जितने भी रेजिडेंशियल ऑफिस, जितने भी एरियाज हैं, सबका व्यू बहुत ज़बरदस्त होगा। अ, यहाँ पर एक्सेस होगी, रूफटॉप हेलीपैड भी यहाँ पर बनाया जा रहा है, तो there will be paid access to rooftop helipad as well. State of the art security system and communication centre वहाँ पर मौजूद होगा। एक्सेस होगी होटल सर्विसेज के लिए for serviced apartments. Exclusive tower entrance होगी for hotel via separate road and car ramp. Chauffeur driven airport connectivity यहाँ पर मौजूद होगी। कॉन्शियर्ज एंड ट्रैवल असिस्टेंस दी जाएगी यहाँ पर लोगों को। सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्सेस होंगे। Indoor entertainment and recreation facilities यहाँ पर मौजूद होंगी। High end salon, beautification and cosmetology services भी यहाँ पर दी जाएंगी ख़वातीन वगैरह के लिए। उसके अलावा luxury food and beverage brands facilities यहाँ पर आएंगी। सिग्नेचर रेस्टोरेंट्स यहाँ पर आएंगे with all day dining. Exclusive tower entrances होंगी for hotel via separate road. कुछ डिटेल्स अब मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी इसके कॉर्पोरेट, जो उसका कॉर्पोरेट एरिया होगा उसके हवाले से कि वहाँ पर जो लोग अपने बिजनेस के लिहाज से जिनके ऑफिसेज हैं होंगे, अ, और जो लोग वहाँ पर कॉर्पोरेट ऑफिसेज के लिहाज से उस, उस नज़रिए से Nova One को अगर देखते हैं तो वहाँ पर उन लोगों के लिए डेडिकेटेड पार्किंग स्पेसेस और एक्सक्लूसिव एंट्रेंस दी जाएगी। शेयर्ड ऑफिसेज हैं, मीटिंग स्पेसेस हैं, फ्लोटेड मीटिंग रूम्स हैं, मॉडर्न बिजनेस सेंटर है, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का स्काई व्यू अवेलेबल है। जैसे कि मैंने पहले बताया, because of its height thermal control via central air conditioning and heating system वहाँ पर मौजूद है। High speed internet coverage and 24/7 backup, power backup वहाँ पर मौजूद होगा। थोड़ी सी डिटेल्स अगर मैं स्पेसिफिकली होटल एरिया के बारे में अगर आप लोगों से शेयर करूँ तो 5 टू 10 फ्लोर्स जो है वो 5 स्टार लग्जरी होटल के होंगे and it is going to be first of its kind in Pakistan, being an international standard 5 star luxury hotel, जिसको जो है उसी लग्जरी ब्रांड होटल जो है उसको मैनेज करेगा। और पाकिस्तान में जो है, अ, इसकी, अ, आई डोंट थिंक सो कि अभी तक कोई, अ, ब्रांच आई है, तो it is going to be a surprise when we reveal that which hotel chain is going to be here. Hotel की अगर मैं आप लोगों से अम्यूनिटीज़ की सेपरेटली बात करूँ तो यहाँ पर एक्सक्लूसिव टावर एंट्रेंस होगी, सेपरेट रोड और कार रैंप मौजूद होगा, शॉफर ड्रिवन एयरपोर्ट कनेक्टिविटी होगी, अ, प्रीमियम एक्सेस होगी हेलीपैड रूफटॉप तक, सेफ्टी डिपॉजिट बॉक्सेस होंगे, इंडोर एंटरटेनमेंट और रिक्रिएशन फैसिलिटीज़ होंगी, baby sitting and day care की सर्विसेज भी मौजूद होंगी। उसके अलावा multipurpose event halls and luxurious meeting board rooms वहाँ पर मौजूद होंगे। High end salon, beautification, cosmetology services, luxury food and beverage facilities मौजूद होंगी। नोवा क्लब वहाँ पर मौजूद होगा जो कि बहुत ईजिली एक्सेसिबल होगा। और अब अगर मैं बात करूँ जो लोग रेजिडेंशियल पर्पसेस के हवाले से Nova One में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचेंगे या वो वहाँ पर उस हिसाब से रहना चाहें, एक्सक्लूसिव एंट्रेंस होगी रेजिडेंशियल ब्लॉक की, डेडिकेटेड एलिवेटर्स होंगे, डोर स्टेप डिलीवरी सर्विस होगी, प्रीमियम स्काई व्यू होगा as I mention before, again paid access to the rooftop helipad as well, state of the art security system and communication center, access to hotel services, spa, gym, sports club and Nova club access भी वहाँ के रेजिडेंशियल यहाँ पर रेजिडेंट्स को वहाँ पर मौजूद होगी। फर्दर मोर अब मैं आऊँगी इसकी प्राइसेस की तरफ। इसका जो सिंगल बेड के जो विलाज हैं उसकी पर स्क्वायर फीट रेट जो इस टाइम पे है that is thirty thousand, double bed that is also thirty thousand and three bed also is going to be thirty thousand. Area इसका वैरी करता है, सिंगल बेड का जो एरिया है that is twelve hundred square feet, double bed का है sixteen hundred sixty three square feet and three bed is two thousand sixty three square feet. Single bed की जो टोटल प्राइस है it is going to be three crore sixty lakh. For double bed, it is going to be four crore ninety-eight lakh seventy-five thousand, and for three bed, it is going to be six crore eighteen lakh and seventy-five thousand rupees only. Coming towards the corporate offices now, जो uh, start, startup executive office होगा जिसका सबसे छोटा साइज है that is going to be forty thousand per square feet. Area इसका होगा almost five hundred and eighteen square feet. Entrepreneur office, same price square feet, forty thousand per square feet, and area is going to be one thousand thirty-seven square feet. Corporate executive office is going to be two thousand sixty-six square feet, and again per square feet rate is going to be forty thousand rupees. So smart business shop की जो per square feet rate है that is going to be one lakh, और ये जो है वन लाख ही है ओवरऑल जितनी भी शॉप्स के साइजेस हैं, बट ऑफ कोर्स एरिया की वजह से ये वेरी करेंगे जो इसकी टोटल प्राइजेस हैं। तो जो सबसे छोटी शॉप का एरिया है it is going to be two fifty square feet, medium size four hundred thirty two square feet, and जो उसका सबसे बड़ा साइज है it is going to be eight hundred forty six square feet only. Furthermore इसकी बुकिंग होगी टेन परसेंट से and confirmation is going to be also ten percent, बेशक वो कॉर्पोरेट ऑफिसेज हो, कॉर्पोरेट शॉप्स हो या फिर स्काई विलाज रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स हो। और on possession also you will have to pay twenty percent, either it's residential area, either it's corporate office और it's a shop. Furthermore इसकी जो सबसे एक आई कैन से एक डिफरेंट इसकी यूनिक फीचर है इस प्रोजेक्ट का, इसकी जितनी भी डिज़ाइनिंग, इसका जो आर्किटेक्चर है it is being done by an Italian firm. Doctor Marco Casamonti is going to be handling all those things. और डॉक्टर कैसामोंटी जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा पहले भी काम कर चुके हैं डिफरेंट कंट्रीज़ में। He is basically very well known internationally, globally, because of his work, and he is going to be the one who is going to uh, basically seeing the designing and architecture of Nova, uh, Nova 1, which is quite expensive uh, if you see it that way. लेकिन Nova 1 की, nova group की ये कोशिश है कि वो आप लोगों को एक best of the best luxury option provide कर सके, and that too in a very affordable rates. Now क्योंकि ये प्रोजेक्ट अभी लास्ट मंथ ही इसका इनॉग्रेशन हुआ है, तो अभी इस टाइम पर ये जो इसकी प्री लॉन्चिंग प्राइजेस हैं वो चल रही हैं, and without a doubt very soon इसकी जो है प्राइजेस भी चेंज हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी, एंड uh, इसकी बहुत ज़्यादा जो है इस टाइम भी मार्केट में बहुत सारे लोग हैं जो ऑलरेडी इसमें इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। And I just wanted to uh, basically share the details with all of you, ताकि आप लोगों में से कोई अगर इसी तरह के किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करने में इंटरेस्टेड है, आई डोंट थिंक सो कि इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी इस टाइम पर Lahore में मौजूद है। Uh, keeping the fact in mind that it is going to be the second tallest building of Pakistan and also in very very affordable rates, चाहे वो रेजिडेंशियल पर्पसेस के हवाले से आप लोग लेना चाह रहे हैं, uh, कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए लेना चाह रहे हैं, for anything, I think it is one of the best option. Uh, legal भी है, uh, गवर्नमेंट की तरफ से इसका इनिशिएटिव रखा गया था जहाँ पर इसकी लोकेशन है। So I believe that it is a very smart choice if you, uh, think of investing in this project right now. And also, if you want to be a part of this amazing project, you want to invest in this state-of-the-art project, make sure that the number that is given on the screen, आज ही contact कीजिए so that we can, uh, do the booking for you. And आप भी जो है इसकी अभी जो इसकी प्री लॉन्च रेट्स के प्राइजेस हैं उसी में जो है आप लोग अपनी बाइंग कर सकें। एंड फर्दर मोर, इवन अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट पर्पसेस से इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहें, that, uh, for example in future you want to sell it out to someone else, again it is going to be very profitable because of its location, because of its legal structure and, uh, overall इसकी जो, uh, pro-, proper इसकी कह सकते हैं जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, it is on government to basically make sure कि जो उसका गिवन टाइम पीरियड है उसी में ये प्रोजेक्ट डिलीवर होना चाहिए। So, uh, I hope that you like this video and I hope that you like this project as well. For more details, for more information, number given है, आज ही contact कीजिए। Any questions that you have, make sure to drop in the comments. And until next time, Allah Hafiz.
Ammanat.com, Pakistan's first investment portal. मशवरा अमानत है।